दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से मेरे YouTube channel suno kahani horror के एक नए एपिसोड में। मेरा नाम है वीरेन और आज के एपिसोड में मैं सुनाने वाला हूं एक और दिलचस्प जासूसी कहानी। अगर ये कहानी आपको अच्छी लगती है तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आप चैनल में नए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलिए कहानी शुरू करते हैं। डिटेक्टिव डैन और detective Susan London police department के दो काबिल ऑफिसर्स। आज है मंगलवार की सुबह और डैन बहुत गुस्से में है। डैन को गुस्से में देखकर सुजैन ने डैन से पूछा, क्या हुआ डैन, आज तुम कुछ परेशान से लग रहे हो, क्या बात है? डैन बोला, हाँ कुछ है जो मुझे बेचैन किए हुए है। वो देखो, वहां उन दुकानों के सामने कोई है जो रोज वहां से गुजरने वाले लोगों के पैसे चुरा लेता है। मैं बस उस चोर के बारे में ही सोच रहा था। मैं बस उसको कैसे भी करके पकड़ना चाहता हूं। सुजैन ने कहा, हाँ बिल्कुल, पर वो है कौन? डैन बोला, अब एक जॉगर है जो रोज यहां इन दुकानों के सामने से जॉगिंग करता हुआ गुजरता है। कभी कभी वो दौड़ते हुए राह चलते लोगों से टकराता भी है। मुझे शक है कि लोगों से टकराने के बहाने से वो लोगों के पैसे चुरा लेता है। मुझे पक्का यकीन है कि वही चोर है। हाँ हो सकता है, सुजैन ने कहा। तो फिर हमें एक काम करना चाहिए। हम उन दुकानों के सामने जाकर सड़क पर नजर रखेंगे। शायद हम उस चोर को चोरी करते देख लें। वैसे तो डिटेक्टिव डैन और सुजन के पास इस केस से बड़े बड़े केसेस पेंडिंग पड़े हुए थे, मगर ये चोरी पुलिस की नाक के नीचे से हो रही थी और वो बर्दाश्त के काबिल नहीं थी। डैन और सूजन उन दुकानों में से एक दुकान की दूसरी मंजिल पर गए और उसकी खिड़की पर बैठकर बाहर सड़क में राह चलते लोगों पर नजर रखने लगे। डैन के पास एक पुलिस रेडियो था। दोनों की नजर उस दुकान की खिड़की से बाहर सड़क पर ही थी। तभी अचानक से सूजन बोली, हे, वो देखो, वहां पर एक जॉगर है। डैन और सूजन ने खिड़की से बाहर सड़क में देखा। वहां पर एक जॉगर दौड़ता हुआ आ रहा था और वो दौड़ते दौड़ते एक बूढ़ी औरत से जा टकराया और वो औरत जमीन में गिर गई। उस जॉगर ने उस बूढ़ी औरत का हाथ पकड़ा और उसको खड़े होने में मदद करने लगा। जॉगर ने उस बूढ़ी औरत से माफी मांगी और बोला, ओह, I am so sorry madam, आइए मैं आपकी मदद कर दूं। ये लीजिए आपका बैग। तभी एक जवान महिला उस जॉगर पर गुस्से से चीखी,
क्या ये तुम्हारे दौड़ने की जगह है? यहाँ लोग चलते हैं, किसी को भी चोट लग सकती है। जाओ यहाँ से और कहीं और जाकर दौड़ो।
तो वो जॉगर दौड़ता हुआ वहां से चला गया। तभी डिटेक्टिव डैन ने अपना पुलिस रेडियो अपने मुंह के करीब लाया और बोला, जल्दी करो, रोको उसे, वो नॉर्थ स्ट्रीट की तरफ भाग रहा है।
डैन और सूजन दुकान से नीचे उतरे और सीधा उस बूढ़ी औरत के पास गए जिससे वो जॉगर टकराया था। डैन ने उस औरत से पूछा, अब क्या आप ठीक हैं मैडम? वो बूढ़ी औरत बोली, हाँ मैं ठीक हूँ, thank you. वो जवान लड़की कहाँ है जिसने उस लड़के को भगाया था? मुझे वो दिखाई नहीं दे रही। सुजैन ने कहा, वो शायद जा चुकी है मैडम। आप एक बार अपना बैग देखें, क्या उसमें आपके पैसे सलामत हैं? उस बूढ़ी औरत ने अपना बैग चेक किया और बोली, ओ my God, मेरा बटुआ! मेरे बैग के अंदर एक बटुआ था, उसमें मेरे पैसे थे, लेकिन वो बटुआ अब इसमें नहीं है। डैन ने उस औरत से कहा, मैडम आपका पैसा चोरी हो चुका है, लेकिन आप फिक्र मत करें, हम उस चोर को जल्दी ही पकड़कर आपका पैसा आपको लौटा देंगे। डैन और सूजन दौड़ते हुए नॉर्थ स्ट्रीट की तरफ भागे, जहां वो जॉगर भागा था। एक पुलिस की कार ने उस जॉगर को पहले ही रोक लिया था और उसको पकड़ा हुआ था। डैन और सूजन दौड़ते हुए उसके पास पहुंचे। सूजन ने जॉगर से पूछा,
कौन हो तुम?
वो जॉगर बोला, मेरा नाम पीटर जोन्स है। क्यों, तुम कौन हो? हम दोनों डिटेक्टिव हैं, डैन ने कहा। अच्छा ये बताओ, तुम हमेशा उन दुकानों के पास से ही क्यों दौड़ते हो? पीटर जोन्स बोला, क्यों, दुकानों के पास दौड़ना कोई जुर्म है क्या? मुझे दौड़ना पसंद है इसलिए दौड़ता हूं। अच्छा, डैन बोला, तो ठीक है, एक बार तुम हमें तुम्हारी तलाशी लेने दो। तलाशी? मगर किस लिए? पीटर जोन्स बोला। डैन बोला, मुझे लगता है तुम्हारे पास कुछ पैसे हैं, बस मैं वही देखना चाहता हूं। पीटर जोन्स बोला, आप किन पैसों के बारे में बात कर रहे हैं मुझे नहीं मालूम। मैं जॉगिंग करते समय अपने पास पैसे नहीं रखता। आप बेशक मेरी तलाशी ले सकते हैं। डैन ने उस आदमी की जेबें टटोली, मगर उसके पास कोई पैसे नहीं थे। पीटर जोन्स अपने कपड़े ठीक करता हुआ बोला, तो अब क्या मैं जा सकता हूं? डैन गुस्से से बोला, हम्म, निकलो यहां से और यहां दोबारा मत आना। पीटर जोन्स भी गुस्से से बोला, पर क्यों? मैं यहीं रहता हूं और मैं कुछ गलत नहीं कर रहा, तो मुझे कहीं आने जाने के लिए आप मना क्यों कर रहे हैं? डैन और सुजन के पास कोई जवाब नहीं था। पीटर जोन्स जॉगिंग करता हुआ वहां से चला गया। उसके जाने के बाद सुजन ने डैन की तरफ देखकर कहा, अब क्या करें? उस बूढ़ी औरत का पैसा और पर्स कहां से लाएं?
डैन बोला, पता नहीं, किसी न किसी के पास तो वो पैसा है, पर किसके पास है हमें ये पता लगाना होगा। डैन और सूजन दोनों वापस उन दुकानों की तरफ आ गए जिसके सामने से पैसे चुराए गए थे। डिटेक्टिव डैन बोला, समझ नहीं आ रहा कि पैसा गया तो गया कहां। उस जॉगर के पास पैसा नहीं है, तो अब हम किसकी तलाशी लें और पैसा कहां से लेकर आए? तभी अचानक सूजन बोली, हे वो देखो, वहां पर एक टीवी कैमरा लगा हुआ है उस दुकान के दरवाजे पर, शायद उसमें कुछ रिकॉर्ड हुआ हो। बस फिर क्या था, डैन और सूजन तुरंत उस दुकान की तरफ गए और उस दुकान के मालिक से वीडियो दिखाने के लिए कहा। दोनों ने वीडियो देखा। वीडियो में उस दुकान के सामने काफी दूसरी दुकानें और एक बैंक दिखाई दे रहा था। उसमें यह भी दिखाई दे रहा था कि उस बूढ़ी औरत ने बैंक में से पैसे लिए और अपने पर्स में रखे और फिर वो पर्स उसने अपने बैग में डाल दिया। डैन बोला, अब जरा इस वीडियो को पॉज करो और ध्यान से देखो, क्या कोई इस बूढ़ी औरत पर नजर रखे हुए है? सूजन बोली, उस सड़क में बहुत से लोग हैं, वो लंबे बालों वाला आदमी देख रहे हो, क्या वो चोर हो सकता है? डैन बोला, शायद। चलो वीडियो वापस चलाओ, देखें आगे क्या होता है। दोनों ने वीडियो देखा। वीडियो में साफ दिखाई दे रहा था कि वो जॉगर दौड़ता हुआ आया और उस बूढ़ी औरत से जा टकराया। फिर उसने उस औरत की मदद की। तभी एक दूसरी औरत उस जॉगर पर चिल्लाई और फिर वो जॉगर वहां से चला गया। उसके बाद कई दूसरे लोग उस बूढ़ी औरत की मदद के लिए आए। तभी सूजन बोली, हे वो देखो, उस लंबे बाल वाले आदमी ने उस बूढ़ी औरत का हाथ पकड़ा हुआ है। डैन बोला, पर वो दूसरी औरत ने उसका बैग पकड़ा हुआ है, पैसे बैग में थे, वो उस बैग के साथ कर क्या रही है? सूजन बोली, कुछ दिखाई नहीं दे रहा, उसके सामने एक आदमी खड़ा है। तभी डैन सुजैन से बोला, हे सुजैन, मेरे पास एक तरकीब है, एक काम करो, कल तुम बैंक जाओ और कुछ पैसे निकालो। सुजैन बोली, ओके, पर इससे क्या फायदा होगा? डैन बोला, फायदा होगा, हम तुम पर नजर रखेंगे। कोशिश करना कि तुम बैंक से बहुत पैसा निकालो और पैसों को गिनने के बाद तुम एक बैग में रखो। कोशिश करना कि ऐसा करते हुए तुम्हें सड़क में खड़ा हर एक इंसान देख ले। अपने साथ एक पुलिस रेडियो जरूर रखना ताकि हम बात कर सकें। सूजन बोली, हम्म ठीक है, हम ये कल सुबह करेंगे।
अगले दिन सूजन बैंक गई। डिटेक्टिव डैन एक दूसरे पुलिस ऑफिसर जिम के साथ उस पर नजर रखे हुए था। उधर सूजन बैंक में खड़ी पैसा निकाल रही थी और उसने पुलिस रेडियो में डैन से कहा, मैं अब पैसे निकाल रही हूं। डैन ने भी रेडियो में बोला, वेरी गुड सूजन, अब पैसा गिनकर बैग में रखो ताकि सभी तुम्हें देख सकें। सूजन ने पैसे बैग में रखते समय कुछ नोट्स अपने पैरों के पास गिरा दिए। अब सड़क में खड़ा हर एक इंसान सूजन को देखने लगा। तभी दूसरी तरफ डैम के साथ खड़ा जिम डैन से बोला, देखो वो रहा लंबे बाल वाला आदमी, वो सूजन का पैसा उठा रहा है, उसे गिरफ्तार कर लें। नहीं रुको, डैन बोला, आगे देखते हैं वो क्या करता है। उस लंबे बाल वाले आदमी ने पैसा उठाया और सूजन को आवाज देते हुए कहा, एक्सक्यूज मी मिस, आपके पैसे गिर गए थे, ये लीजिए। सूजन ने उस आदमी को thanks कहा और वो लंबे बाल वाला आदमी मुस्कुराया और वहां से चला गया। डैन ने रेडियो में सूजन से कहा, सूजन क्या तुम्हारे पास पूरा पैसा है? सूजन बोली, हाँ पूरा पैसा मेरे पास ही है, अब आगे क्या करना है जल्दी बताओ। डैन बोला, सामने दुकानों में जाकर कुछ खरीदारी करो और फिर धीरे धीरे चलती रहो, हम तुम्हारे पीछे ही रहेंगे। सूजन ने वैसा ही किया। उसने कुछ सेब, दूध और ब्रेड खरीदी और फिर वो सड़क के किनारे चलते हुए घर की तरफ जाने लगी। डैन सूजन को जाता हुआ देख रहा था। सूजन बोली, हे डैन, क्या तुम्हें मेरे पीछे कोई दिखाई दे रहा है? डैन ने कहा, तुम्हारे पीछे बस एक औरत अपने छोटे बच्चे को लेकर चल रही है। सूजन ने फिर कहा, ओके, अब तुम दोनों मेरा पीछा मत करो, कोई तुम्हें देख लेगा। मैं यहां से बाईं तरफ मुड़ रही हूं, स्मिथ रोड की तरफ। अब मैं दाहिनी तरफ मुड़ रही हूं, पैग लेन की तरफ। मेरे पीछे वही औरत आ रही है अपने छोटे बच्चे के साथ। अब मैं बाईं तरफ मुड़ रही हूं, डेल एवेन्यू की तरफ। सूजन जहां जहां जा रही थी, पुलिस रेडियो के जरिए डैन को लोकेशन बता रही थी। डैन ने पूछा, हे सूजन, क्या वहां पर भीड़ है? नहीं, यहां कोई नहीं, सब शांत है यहां पर, सूजन बोली। लेकिन तभी वो चीखी, रुको, शायद कोई आ रहा है। ओह my God, ये तो वही है, मदद करो जल्दी। वो जॉगर पीटर जोन्स दौड़ता हुआ सूजन से टकराया और सूजन जमीन में गिर गई। सूजन के सेब, दूध और ब्रेड जमीन में बिखर गया। ओह, I am so sorry miss, Peter Jones बोला, आइए मैं आपकी मदद करता हूं। जो औरत अपने छोटे बच्चे के साथ सूजन के पीछे पीछे आ रही थी, उसने भी सूजन का हाथ पकड़ा और उसे संभालते हुए बोली, क्या आप ठीक हैं?
फिर वो पीटर जोन्स पर चीखी, जाओ यहां से। मगर तभी पीटर जोन्स ने सूजन की जेब में रखा पुलिस रेडियो देख लिया। पीटर जोन्स बोला, हे, ये क्या है? क्या ये पुलिस रेडियो है? क्या तुम पुलिस वाली हो? सूजन कुछ नहीं बोली। पीटर जोन्स जोर से बोला, अच्छा तो तुम पुलिस वाली हो, सारा पैसा मेरे हवाले कर दो जल्दी। सूजन ने पीटर जोन्स को सारा पैसा दे दिया। पैसा लेकर पीटर जोन्स वहां से भाग गया और वो दूसरी औरत भी पीटर के पीछे भागने वाली थी, मगर सूजन ने बड़ी ही फुर्ती से उसका हाथ पकड़ लिया और उसे रोक लिया। यहीं रुको, मैं एक पुलिस ऑफिसर हूं, तुम्हें यहीं रुकना होगा, सूजन उस औरत से बोली। पर क्यों, मैंने क्या किया? वो औरत बोली, मैं तो तुम्हारी मदद कर रही थी, पैसा तो वो आदमी लेकर गया है, मेरे पास कुछ नहीं है। सूजन ने उससे पूछा, तुम उसी के साथ हो, राइट? कहाँ रहता है वो आदमी? मुझे नहीं पता, वो औरत बोली, मैं तो उसे जानती भी नहीं। सूजन बोली, तुम कौन हो? नाम क्या है तुम्हारा? कहाँ रहती हो तुम? वो औरत बोली, लिंडा, लिंडा पार्कर, मैं पार्क एवेन्यू स्ट्रीट में रहती हूँ। तभी डैन भागता हुआ सूजन के पास आया और बोला, hey Susan, are you all right? तुम ठीक हो ना? हाँ मैं ठीक हूं, सूजन बोली। जाओ उस आदमी का पीछा करो, वो उस तरफ भागा है। डैन पीटर जोन्स के पीछे भागा और भागते हुए डैन ने अपने रेडियो में एक पुलिस कार बुलाई। दूसरा पुलिस ऑफिसर जिम उसी कार में था। डैन ने रेडियो में कहा, जिम, वो दाईं तरफ मुड़ रहा है, डॉक लेन की तरफ। क्या तुम उसे देख सकते हो? हाँ, मैं उस आदमी को देख पा रहा हूं, जिम बोला, पर वो आदमी बहुत तेज भाग रहा है। वो जॉगर पीटर जोन्स ने जिम को अपने पीछे आते देखा तो वो नदी में उतरकर एक बोट में चढ़ गया और बोट लेकर वहां से भाग गया। अब जिम भी उसके पीछे पीछे नदी में उतरा और एक बोट में चढ़कर पीटर जोन्स का पीछा करने लगा। जिम पीटर जोन्स की बोट के एकदम करीब पहुंच गया था। जिम पीटर जोन्स से बोला, रुक जाओ पीटर, मैं पुलिस ऑफिसर हूं। पीटर जोन्स ने अपनी बोट से जिम की बोट में एक टक्कर मारी। जिम बोट से नीचे नदी में गिर गया और पीटर जोन्स अपनी बोट लेकर वहां से दूर भाग गया। जिम तैरता हुआ नदी से बाहर निकला। तब तक डैन भी जिम के पास पहुंच चुका था। डैन ने जिम से पूछा, हे, कहां गया वो? जिम बोला, वो ब्रिज की दूसरी तरफ उस कैफे में घुसा है।
दोनों ने भागते हुए लंदन ब्रिज को क्रॉस किया और फिर डैन उस कैफे के अंदर घुस गया जिसमें पीटर जोन्स घुसा था। दूसरा ऑफिसर जिम उस कैफे के पीछे जाकर पहरा देने लगा। उसने रेडियो में डैन से पूछा, डिटेक्टिव, क्या तुम्हें वो दिखाई दिया? हाँ, डैन ने जवाब दिया, वो पीछे के दरवाजे से बाहर ही आ रहा है, सावधान रहना। तभी जिम ने पीटर को पीछे के दरवाजे से बाहर निकलते देखा। जिम ने पीटर को आवाज दी, रुक जाओ पीटर, मैं एक पुलिस ऑफिसर हूं, मेरी बात मानो, खुद को पुलिस के हवाले कर दो। लेकिन पीटर के हाथ में एक चाकू था और उसने वो चाकू जिम की तरफ किया। जिम ने अपना हाथ आगे किया और पीटर से बोला, वो चाकू मुझे दे दो पीटर, इसी में तुम्हारी भलाई है। पीछे हटो। पीटर गुर्राते हुए बोला, ये चाकू देख रहे हो, मैं तुम्हें मार सकता हूं। तभी जिम की नजर पीटर के पीछे दरवाजे पर गई। दरवाजे पर डैन खड़ा था। डैन दबे पांव दरवाजे से बाहर निकला और पीटर जोन्स की तरफ बढ़ा। सामने से जिम पीटर का ध्यान अपनी तरफ खींचते हुए बोला, कम ऑन पीटर, वो चाकू मुझे दे दो। बस तभी मौका देखकर डैन ने पीटर जोन्स को पीछे से एक जोरदार लात मारी। पीटर लड़खड़ाकर जिम के कदमों के पास जा गिरा और उसके हाथ का चाकू जमीन में गिर गया। मौका पाकर जिम ने तुरंत वो चाकू उठाया और पीटर के सामने चाकू लहराते हुए बोला, अब चुपचाप से हाथ ऊपर करके खड़े हो जाओ पीटर, डिटेक्टिव तुम्हारी तलाशी लेंगे। डैन ने पीटर जोन्स की जेबें चेक की तो उसको पैसे मिल गए, वही पैसे जो पीटर ने सुजैन के बैग से चुराए थे। उधर दूसरी तरफ लिंडा सुजन से बोली, मुझे अब घर जाना है, मेरा बच्चा भूखा है। सुजन बोली, हाँ हाँ चली जाना, पहले यह बताओ कि तुम पीटर जोन्स को जानते हो, हाँ या ना? क्या तुम दोनों एक साथ मिलकर काम करते हो और लोगों के पैसे चुराते हो? नहीं, मैं उस आदमी को नहीं जानती और ना ही मैं पैसे चुराती हूं, लिंडा बोली। तभी सूजन और लिंडा के सामने एक पुलिस कार आकर रुकी। उसमें से डैन और जिम पीटर जोन्स के साथ कार से नीचे उतरे। डैन ने पीटर जोन्स से पूछा, क्या तुम इस औरत को जानते हो पीटर? पीटर बोला, नहीं, बिल्कुल नहीं, मैं इसे नहीं जानता। सूजन बोली, झूठ, एकदम झूठ, तुम दोनों एक दूजे को अच्छे से जानते हो। चलो कार में बैठो, सब समझाती हूं। सभी कार में बैठे और वो कार सीधा पुलिस स्टेशन पहुंची।
ऑफिस में बैठे डैन ने सूजन से पूछा, क्या सच में ये दोनों साथ में काम करते हैं? सूजन बोली, हाँ, ये वीडियो देखो, लिंडा यहां पर भी है। जब मैं बैंक से पैसे निकाल रही थी तब ये मुझे ही देख रही थी। उसके बाद इसने किसी से फोन में बात की। डैन बोला, पर ये किससे बात कर रही थी? सूजन बोली, ऑफ कोर्स पीटर से बात कर रही होगी, और जब ये मेरा पीछा कर रही थी तब भी ये पीटर से ही बात कर रही थी और उसको मेरी एक एक लोकेशन के बारे में जानकारी दे रही थी। उसके बाद डैन और सूजन अपने ऑफिस से बाहर निकले और इंटेरोगेशन रूम में लिंडा के पास गए। सूजन ने लिंडा से पूछा, क्या मैं तुम्हारा फोन देख सकती हूँ लिंडा? अ, मेरा फोन? पर क्यों? लिंडा घबराते हुए बोली। सूजन बोली, हाँ तुम्हारा फोन लिंडा, दिखाओ मुझे। सूजन ने लिंडा का फोन लिया और उसमें वन डायल किया और बस तभी पीटर जोन्स का फोन बज उठा। सूजन हंस पड़ी और बोली, मैं तुमसे एक बार फिर पूछ रही हूं लिंडा, क्या तुम पीटर जोन्स को जानती हो? लिंडा हार मानते हुए बोली, वेल हाँ मैं जानती हूं इसे, पर मैंने पैसे नहीं चुराए। सूजन बोली, अच्छा तो चलो एक बार तुम्हारे घर चलते हैं। सूजन और डैन लिंडा को लेकर सीधा लिंडा के घर गए। वहां पहुंचकर दोनों ने लिंडा के सामने ही उसके घर की तलाशी ली। सूजन को लिंडा के बेड के नीचे कुछ पैसे मिले। सूजन बोली, तुम्हारे बेड के नीचे इतने सारे पाउंड्स क्या कर रहे हैं लिंडा? डिटेक्टिव डैन ने भी एक पर्स की तरफ उंगली करते हुए कहा, और वो पर्स? ये उसी बूढ़ी औरत का पर्स है ना जिससे तुमने कल पैसे चुराए थे? तभी सूजन ने एक फोटो फ्रेम की तरफ इशारा करते हुए कहा, ओह, तो ये तुम्हारा फैमिली फोटो है। वाओ, सो ब्यूटीफुल। तुम और तुम्हारा बेबी सच में बहुत क्यूट है। पर ये आदमी कौन है? क्या तुम्हारे बच्चे का बाप है? लिंडा हार मानते हुए बोली, ये पीटर है, और हाँ, हम दोनों ने ही साथ में मिलकर पैसे चुराए थे। I am sorry, okay? Susan बोली, नहीं Linda, this is not okay. तुम और तुम्हारे पति पीटर जोन्स को अब लंबी सजा होगी। जुर्म करना ओके नहीं होता लिंडा। अब तुम दोनों जेल में सड़ो, ओके? दोस्तों, अगर ये कहानी आपको अच्छी लगी तो उसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मेरे चैनल में इसी तरह की कई और दिलचस्प कहानियां हैं, उन्हें भी ज़रूर सुनिएगा। मुझे और इस कहानी को यहाँ तक सुनने के लिए आपका धन्यवाद।